hello friends, कैसे हैं आप सब, I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे तो चलिए, आज फिर से चलते हैं अपने कीच्छन की और और देखते हैं कि आज हमारे कीच्छन में कौन-कौन सी टिफ है जो कि जब हम कभी कीच्छन में छोटी-छोटी काम में फच जाते हैं तो ये मेरी छोटी छोटी टिप आपकी बहुत मदद करती है लेकिन फ्रेंड्स अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ नोटिफिकेशन आप तक पहुँच जाए और अगर आपके पास भी कोई ऐसी कीजन से जूरी हुई छोटी छोटी टिप है तो आप मुझे लिख भेजें मैं आप सभी के साथ में आपके भेजे हुई टिप को शेयर करूँगी तो फ्रेंड्स अगर आपको पसंद आये तो एक लाइक जरूर करें तो चलिए चलते हैं देखते हैं आज की पहली टिप इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने लेफ्ट बर खिचरी का इस्तमाल किया है इसमें जो भी कुछ सबजें आपको टालने हों उसे थोरा सा दर दरा क्रश कर लेना है बहुत ज़ादा बारिक नहीं पीसना है या फिर बहुत ज़ादा मोटा आपको नहीं रखना है इसमें एक चमच घी और दो चमच दही चावल का आटा बेसन और रेगुलर आटा बागे कुछ मसाले डाल करके और मैंने इसे इस तरह टाइट सा इसका एक डो बना दिया है और अब हाथों पे इस तरह फैला करके मैंने इसे वड़े का सेप दे दिया है इसे फ्राई करने के लिए मीडियम फ्लेम पे आपको फ्राई करना है अगर ये छोटी छोटी टिप आप इस वड़े को फ्राई करते वक्त फॉलो करेंगे तो आपका वड़ा बहुत जादा टेस्टी बनेगा साथ में दही और चटनी का डिप बना करके सर्फ किया है आप इसे मैयोनीज के साथ सर्फ कर सकते हैं आप इसे कैचप के साथ में सर्फ कर सकते हैं तो इस डिप से वड़े बनाएं आप ट्राई करें इसे उपमा बनाने के लिए अगर आप थोड़ा मोटी वाली सूजी लेंगे तो इसका उपमा खिला खिला बनता है और इसे आप बिना तेल का भी भून सकते हैं या फिर आप तेल या घी और भी जो भी चीज़ा आप इस्तमाल करते हैं उसमें भून सकते हैं लेकिन आपको बहुत जादा इसे नहीं भूनना है एकदम हलका जैसे ही कलर आना शुरू हो जाए तो बस उतना ही आपको भूनना है अगर आप जादा लाल कर देंगे तो इसका ठेस्ट खराब हो जाएगा या फिर कलर भी आप देखते हैं खराब हो जाएगा सबजी को भूनते वक्ति अगर नम कि चालीं परेंगा पानी आपको के डालना है अगर एक सूझी है तो आपको तीन समय डालना है तो इस तरह अगर आप उपाव बनाएंगे तो आप का उपमा बिल्कुल पर्फिक्ट i Gel करें कि इस गोल कपप्य को मैंने बिना फ्राइ कि쪽에 माइकर नया है तो माइकर discour ornaments हंदेड पे इसे 30 सेकंड के लिए मैंने चलाया है बहुती अच्छा यह फूल गया है तो अगर आपको बिना फ्राइ किल गोल कपह धाल हैं तो आप इस तरह इसे बना सकते हैं अगर आपके पास microwave नहीं है तो आप इसे बालो में यानि कि रीत में या फिर आप इसे नमक में भून सकते हैं नमक को अच्छी तरह गरम कर लीजिए और गरम करके उसमें एक एक दो दो करके डालिए और डाल करके उसे चलाते रहिए आप देखेंगे ये बिल्क पानी बनाने के लिए लिया है उसे osaurs मैंने रेडी मेर पैकेट वाला लिए है तो इस तरह आप इसका पानी भी बहुत आसानी से बना करके घर बहुत आराम से गुल गप्य तयार कर सकते हैं गुते हुए अटे का पास्ता बनाने के लिए आपको सब से पहले इस को इस तरह लोई बना लेना है लोई बना करके थोरा सा चप्टा कर लेना है और इस पे थोरा सा तेल लगा लेना है ताकि उबालते समय ये चिपकेगा नहीं और अब आपको इसे उबलते हुए पानी में डाल देना है जब ये तैर कर उपर आ जाये तो समझ लिजिए कि ये पक गया है फ करेंगे तो चीकना हो जाता है तो इसे हेंड़ट करना दोला मुश्किल हो जाता है तौ आप अपने हाथ पर्षेक्ट परफेक्ट बनेगा तो अन्षे सित्राई करें एन फ्रेंग कि आप मैदा से ने सटे हैं, और आटा से ने सकते हैं, ने दोनों मिक्स वैसा ही मुलायम आपको आठा गोथना है और पहले जो सेखना है वो थोड़ा कच्छा पका आपको सेखना है जब आपको फ्रेंग की तयार करना हो तब आप इसे बटर में घी में या फिर तेल में जूब ही आप पसंद करते हों उसमें सेख करके और उसमें आप सौस सब्चि करें इस महल पूय को मनाने के लिए मैंने पनेर लिया है तो पनेर लिया है 100 ग्राम और इसमें चीनी के चैनी के साथ में और चीनी के साथ में और और इसमें मयदा जाला है कर के मैंदा डाल करके और इसे पाणी के साथ में इसका एक इस तरह की तरह जैसे की दिवन कंसिस्टेंसी का बैटर हमने तयार कर लिया है और अब इसे फ्राइए करने के लिए आपको हाई फ्लेम पे बिलकुल फ्राइए नहीं करना एक तम कम गरम करना है बहुत जादा गरम जाएगा तो इस टिक के साथ माल पूर बनाएंगे तो बिल्कुल पर्फेक्ट बनेगा यह बिल्कुल सौफ्ट नर्म मुलायम नास्ता बनाने के लिए आपको सूजी में चार चमच चावल का आंटा डालना है और दो चमच इसमें तेल डालना है आपको जितना आपने सूजी तो इसक barking काफी आलागाता है मतलब कि काफी अच्छा आता है आप इसके ऊपर थोरा सा लाली वर्ज का पाउडर अगर इसके एक कर देंगे तो इस देखने में तो काफी अक्छा लगता यह है खाने में भी काफी अच्छा लगता है और आप इसे थोरा सा खर-ठाल लका सा थोगा सा fry कर लें। यानि कि ऀएलो fry कर लिजिए। आप इसे बिनासे व्य ऐ खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी लगता है। तो आप इसे ट्राइ ए इस टिप से। इस नास्ते को पनाने के लिए अगर आप आटे में दो चमच बेसन डाल देंगे तो इस नास्ते का टेस्ट बहुत जाधा अच्छा आएगा और अब इसमें कुछ सबजियां, जो भी सबजियां आपको पसंद हो, वो सबजियां आप इसमें डाल सकते हैं मैंने इसमें सिर्फ प्याज, टमाटर, हरी मिर्च और धनिया पता डाला है इसे 10 मिनट का रेश्ट दे दिया है और अब ब्रेट की छोटे-छोटे पीस काट लिये हैं और इन्हें मैरिनेट करने के लिए मैंने इसमें टमाटर प्योरी और इसमें सेजवान चटनी डाली है इसकी जगा आप पीजा पास्ता सॉस ले सकते हैं और आप तवे पर इसे इस तरह मोटा सा एक इसका बेस बना लिया है बेस बनाने से पहले मैं आपको बता दू कि इसमें चुटकी भर मैंने सोडा डाला है बेकिंग सोडा जिससे की ये अंदर से काफी फलपी बनेगा और अब इसके उपर ब्रेट के पीसेस लगा करके ये बिलकुल टेस्टी सा नास्ता बन करके तयार है तो आप इस रेष्पी को ट्राई करें I hope आपको मेरी ये सारे टिप पसंद आई होगी और अगर आपको मेरी ये टिप पसंद आई हो तो प्लीज एक लाइक करें अपने फेमिली और फ्रेंड्स में शेयर करें ताकि वो भी इसका फायदा उठा सकें और अगर फ्रेंट्स आप मेरे चैनल पे पहली पर आये हैं तो प्लीज प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसी और भी टिप देखने के लिए और आपको इन में से कौन सा टिप जाधा अच्छा लगा जाधा हेलफफुल लगा आप मुझे कमेंट करके जरूरू बताईएगा और अगर आपके पास बीस तरह की कोई टिप है तो आप मुझे लिख के भेजना बिलकुल न भूलें ताकि मैं आप सभी के साथ में वो टिप शेर कर सकूँ ताकि उसका फायदा सभी को मिल सके तो चलिए मिलेंगे फिर अगली बार अगली टिप में तब तक के लिए टेक क और आप बाइ